हेलो फ्रेंड्स, आज हम लोग सॉल्यूशंस देने वाले हैं कुछ क्वेश्चंस के जो आप लोगों ने पूछे हुए हैं, जो कि number system के ना होके किसी भी रैंडमली चैप्टर से लिए गए हैं। ठीक है फ्रेंड्स, सो सबसे पहले क्वेश्चन देखते हैं। सो फ्रेंड्स, ये क्वेश्चन है चक्रवृद्धि ब्याज का, चक्रवृद्धि ब्याज से रिलेटेड ये क्वेश्चन है। तो क्या कहता है, पहले एक बार क्वेश्चन को पढ़ लेते हैं। एक व्यक्ति ने वार्षिक 8% चक्रवृद्धि ब्याज की दर पर बैंक से कुछ ऋण लिया और ऋण की पूरी राशि क्रमशः पहले वर्ष के अंत में 50,000, यानी कि उसने जो फर्स्ट इंस्टॉलमेंट दी है वो कितनी दी है, 50,000, और जो सेकंड इंस्टॉलमेंट दी है वो कितनी दी है, 62,640 रुपये। ठीक है, ये दो वैल्यूज दी हुई हैं। तो वो पूछ रहा है कि ऋण राशि कितनी थी, यानी कि जो उसने पहले लिया था वो पूछ रहा है वो कितनी थी। ठीक है फ्रेंड्स, तो थोड़ा सा बेसिक्स मैं आपको एक्सप्लेन कर दूं। अगर मैंने पहले 100 रुपये ली होती तो अब मुझे ये होता कि देखिए कंपाउंड इंटरेस्ट में एक फॉर्मूला जो होता है वो क्या होता है, अगर P आपने राशि ली है तो वो कितनी हो जाएगी, आर अपॉन हंड्रेड, ये एक साल में हो जाएगी। ठीक है, इतनी राशि अब आपको चुकानी होगी, या फिर अगर आपने बैंक में जमा करी है तो अब आपको इतनी राशि कंपाउंड इंटरेस्ट होके मिलेगी। ठीक है, तो अगर यहाँ पे दर 8 है तो यहाँ पे मैं लिखूंगा 8, तो ये कितना हो जाएगा, P times hundred and eight upon hundred, क्या इतना हो जाएगा। ठीक है, और अगर मेरी राशि 100 होगी तो 100 से ये 100 कट जाएगा, तो अब मुझे कितनी देनी होगी, 108। और अगर मैं इसको 108 को फिर से मानूं कि अगर मेरी राशि अब दूसरे ईयर फिर से 100 होती तो अब मुझे कितनी देनी पड़ती, 100 फिर से 8 देनी पड़ती। तो हम लोग को करना क्या होता है, हर बार 108/100 से मल्टीप्लाई करते हैं जो भी हमारी वैल्यू होती है। तो यानी कि अगर हमने पहले मानी कि 100 थी तो हमें नेक्स्ट ईयर में कितना देना पड़ेगा, 108। लेकिन अगर नेक्स्ट ईयर 108 रहती है तो अगले साल हमें कितना देना पड़ेगा, 108 गुणे 108 बटे 100। ठीक है, तो अब मैं इस चीज़ को थोड़ा सा प्रोसेस को उलट के आपको पूछूं कि अगर मुझे यहाँ पर ये पता है कि 108 रुपये मुझे सेकेंड ईयर में जो राशि देनी पड़ी, तो पिछले साल वो राशि कितनी रही होगी, तो आप कहेंगे सर इसमें उल्टा कर दीजिए, 100 अपॉन 108 का अगर इसमें मैं गुणा कर दूं 100 बटे 108 का, तो मुझे ये पता चल जाएगा कि सेकंड में, सेकंड ईयर में वो राशि कितनी रही होगी। क्या पता चल जाएगा कि नहीं पता चल जाएगा। ठीक है, तो 100 से 100 कट जाएगा, 108 से 108 कट जाएगा। देखिए क्या वही राशि आ गई कि सेकंड ईयर से फर्स्ट ईयर में कितनी रही होगी। ठीक है, तो सेम ये भी क्वेश्चन है। देखिए 50,000 का उसने ऋण वहां पर चुका दिया, बाकी बचे हुए ऋण पे जो कंपाउंड इंटरेस्ट हुआ होगा उसकी वैल्यू कितनी हो चुकी थी, 62,640। तो हम लोग क्या करते हैं, ये जो दूसरे ईयर में जो हमें सेकेंड ईयर में दूसरे वर्ष के अंत में जो ऋण हमें चुकाना पड़ा उसको अगर हमें पहले वर्ष पर लेके जाएं तो ये वैल्यू कितनी देता वो हम लोग चलिए चेक करते हैं। तो हमने क्या करना है, कुछ भी नहीं करना है, 100 बटे 108 का गुणा करना है। ठीक है, तो 100 बटे 108 का गुणा कर दीजिए, तो 108 से आप इसको काटिए, देखिए कुछ कटेगा क्या, तो 9 से देखिए दोनों कट रहे हैं, तो 9 से काट दीजिए, 9 एक कम 9 और 9 दूनी अट्ठारह, इसको भी 9 से काटिए, ये कितने बार जाएगा, नौ सत्ते तिरसठ होता है तो छः बार जाएगा, नौ छः का चौवन और छः और दो आठ, एट्टी सिक्स, तो नौ नौ इक्यासी, पाँच बचा चौवन, नौ छः का चौवन, सिक्स नाइन सिक्स जीरो। अब कुछ और कटेगा क्या इसको, चलिए बारह से डायरेक्ट काट लेते हैं, तो ये कितना हो गया, बारह पंचे साठ, नौ बचा बारह अट्ठे छियानवे, ठीक है, तो फाइव एट्टी हमारा आ गया, ठीक है। तो क्या फाइव एट्टी आएगा, यहाँ पे हंड्रेड का मल्टीप्लाई भी है, तो हमें ये पता चल गया कि यहाँ पे आएगी वैल्यू फिफ्टी एट थाउजेंड, ठीक है फ्रेंड्स। तो देखिए बासठ हजार रुपये जो कंपाउंड इंटरेस्ट दूसरे वर्ष के अंत में गया होगा वो पहले वर्ष के अंत में अट्ठावन हजार रहा होगा, तभी ये वैल्यू हमें नेक्स्ट ईयर कंपाउंड इंटरेस्ट होके कितनी देनी पड़ी, बासठ हजार छह सौ चालीस। तो पिछले वर्ष कितनी रही होगी, अट्ठावन हजार, और पिछले वर्ष हमने पचास हजार भी चुकाया था और अट्ठावन हजार नहीं चुका पाए थे, जिसकी वजह से बासठ हजार हमें फिर से चुकाना पड़ा, तो ऋण कंप्लीट हो गया। तो बासठ हजार को पहले हम पहले वर्ष के अंत तक लेके गए तो वो वैल्यू कितनी कन्वर्ट हो गई, अट्ठावन हजार। और अब देखिए टोटल कितना है, ये पहले वर्ष के अंत में हमें टोटल कितना देना पड़ा, एक लाख आठ हजार रुपए, ठीक है। अब अगर मैं पूछूं कि एक लाख आठ हजार रुपए, जैसे कि यहाँ पर वर्ष के अंत में आपको पहले वर्ष के अंत में एक सौ आठ देना पड़ा था, और मैं पूछूं कि लिया कितना था, तो आप बता देंगे कि यहाँ भी सर क्या कीजिए, सौ बटे एक सौ आठ का गुणा कर दीजिए, तो आपको पता चल जाएगा एक सौ आठ से एक सौ आठ कट जाएगा, सौ रुपये हमें मिल जाएगा। तो मैं बोलूँगा कि सेम चीज़ आप यहाँ पे भी करनी है आपको। आप क्या कीजिए, सौ बटे एक सौ आठ, जिस नंबर का यहाँ पे गुणा किया था सेम नंबर का आप फिर से यहाँ पे गुणा कर दीजिए, तो आपको ये पता चल जाएगा कि आपने ऋण लिया ही कितना था, ठीक है। तो यहाँ पर आपने क्या किया, एक सौ आठ का फिर से गुणा कर दिया, तो एक सौ आठ यहाँ से एक सौ आठ कट गया, तो ये कितना बन गया, एक लाख रुपए। इसका मतलब क्या हुआ फ्रेंड्स कि हमने जो ऋण की राशि ली थी वो कितनी ली थी, वही तो पूछ रहा है कि ऋण राशि कितनी ली थी, तो ऋण राशि हमने एक लाख ली थी, जो अगले साल एक लाख आठ हजार रुपये हो गई थी, जिसमें कि हमने पचास हजार दे दिया था उसे, तो बची कितनी थी, अट्ठावन हजार। अट्ठावन हजार क्योंकि हम पहले साल नहीं चुका पाए थे, तो वो कंपाउंड इंटरेस्ट उसमें लग के वो कितनी हो गई थी, बासठ हजार छह सौ चालीस। तो इस तरह के क्वेश्चंस को आप कैसे करेंगे, हमेशा पीछे से आप इसको सॉल्व कीजिए, ठीक है फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगर आपको इसको समझने में कुछ प्रॉब्लम्स हो रही है तो थोड़ा सा वेट कीजिए, परसेंटेज के बाद मैं प्रॉफिट लॉस और फिर एस आई सी आई को ही लूंगा, और इस तरह के क्वेश्चंस आप बहुत ईजी वे में कर पाएंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब जैसे कि ये है फ्रेंड्स, ये question number time and work का है, इसमें क्या कह रहा है चलिए देखते हैं।
सो इसमें बोल रहा है कि A and B together can finish a work in 15 days, while A and C takes 2 more days to complete the same work than that of B and C. So A, B and C can complete the work in 8 days. So how many days A will finish it separately? ठीक है, तो A और B का दिया हुआ है हमें कितने दिन लेते हैं लोग, 15 दिन। B और C का भी दिया हुआ है कि कितना लेते हैं X, तो A और C कितना दिया हुआ है कि जितना B और C लेते हैं उससे 2 दिन ज़्यादा, तो ये क्या हो जाएगा x प्लस टू। और क्या दिया है कि A plus B plus C का दिया हुआ है, ठीक है, A plus B plus C कितना टाइम लेते हैं, 8 डेज। तो पूछा किसका गया है, A का। A का हमें बताना है कि कितना टाइम लेगा, ठीक है। तो इसको कैसे करते हैं, अगर यहाँ पर हम लोगों को B प्लस सी की जगह यहाँ पे A की जगह अगर C का पूछा जाता है कि C कितना टाइम लेगा, तो यहाँ पे हम सीधे से कर देते हैं क्योंकि हमें A प्लस बी पता है और A plus B plus C पता है, तो सीधे से हम C की वैल्यू इन दोनों को सॉल्व करके निकाल लेते। लेकिन यहाँ पर A का पूछा गया है तो हमें B प्लस सी की वैल्यू निकालनी होगी, ठीक है फ्रेंड्स। तो B प्लस सी की वैल्यू कैसे निकालेंगे, चलिए देखते हैं। तो यहाँ पर ये डेज दिया हुआ है, टोटल टाइम कंप्लीट करने में ये लोग कितने कितने डेज लगाते हैं, तो ये डेज की वैल्यू दी है पंद्रह एक्स एक्स प्लस टू, और टोटल अगर इन तीनों को ऐड किया जाए तो कितने दिन लगते हैं, 8 दिन लगते हैं, ठीक है। इन तीनों लोग जुड़ के जब काम करते हैं तो 8 दिन लगते हैं। तो इसको सॉल्व करने के लिए हम लोग डेज कैसे ऐड करते हैं, तो वो उसको 1 अपॉन में ऐड किया जाता है, one upon fifteen plus one upon x plus one upon x plus two, ठीक है। तो ये तो A plus B, B plus C, C plus A के दिन जोड़े, तो ये टोटल कितनों के दिन हो गए, दो बार A plus B plus C जुड़ गया। तो हम लोग क्या करेंगे, 2 का मल्टीप्लाई कर देंगे और फिर A plus B plus C के दिन जोड़ेंगे, तो ये कितना आ जाएगा वन अपॉन फोर। अब क्योंकि A plus B plus C है तो जब दुगने लोग हो जाएंगे तो काम कितने दिनों में हो जाएगा, आधे दिनों में हो जाएगा। तो इससे भी ये बात समझ में आ रही है कि 8 की जगह 4 आ जाएगा, ठीक है। अब इसको आप सॉल्व कीजिए तो x times x plus two, x के टर्म्स एक साइड, और ये कितना हो जाएगा, ऊपर में आ जाएगा टू एक्स प्लस टू, और ये कितना हो जाएगा वन अपॉन फोर, पंद्रह को इस साइड ले आइए, ठीक है। तो ये कितना हो जाएगा वन अपॉन फिफ्टीन, ठीक है। तो इसको सॉल्व कर लीजिए तो पंद्रह चौको साठ और ऊपर में पंद्रह माइनस चार, तो ये कितना आ जाएगा ग्यारह बटे साठ। अब हमें ऊपर में ग्यारह बनाना है, लेकिन ऊपर में तो पूरा दो से मल्टीप्लाइड है, तो यानी कि ग्यारह तो बनने से रहा, तो हम क्या बनाएंगे बाईस। तो बाईस बनाने के लिए क्या करें, x की वैल्यू को कितनी रख दें, दस, ठीक है। तो x की वैल्यू को दस रख दीजिए, तो यहाँ पे ये कितना हो जाएगा, ऊपर तो बाईस बन जाएगा, नीचे कितना हो जाएगा दस गुणते बारह, ठीक है।
तो दो से काट दीजिए तो ये कितना हो गया ग्यारह और ये कितना हो गया छः, तो क्या ग्यारह पॉइंट साठ आ गया, ठीक है। तो क्वाड्रेटिक हमें कभी भी सॉल्व नहीं करनी, हमें क्या करना है, x की कुछ वैल्यू निकालनी है जो उसको सेटिस्फाई कर जाए। तो x की वैल्यू टेन आ गई, तो ये यहाँ पे रख दीजिए। तो हमें ये पता चल गया कि b प्लस सी जब काम करते हैं तो कितने दिनों में कर लेते हैं, दस दिनों में, और a plus B plus C जब काम करते हैं तो कितने दिनों में करते हैं, आठ दिनों में। तो इन दोनों का एक एलसीएम ले लीजिए तो कितना आ जाएगा, चालीस, ठीक है। तो b प्लस सी दस दिनों में काम करते हैं और काम टोटल काम कितना है चालीस, तो एक दिन में कितना काम करेंगे, चार। वहीं पर a plus B plus C आठ दिनों में काम करते हैं और टोटल काम है चालीस, तो एक दिन में कितना काम करेंगे, पाँच, ठीक है। तो b और c मिलके चार काम करते हैं और a plus B plus C मिलके पांच काम करते हैं, तो a अकेला एक दिन में कितना काम करता है, एक, ठीक है। तो एक काम करता है एक दिन में, तो चालीस काम करने के लिए कितने दिन लगाएगा, चालीस, ठीक है फ्रेंड्स। अब जैसे कि ये क्वेश्चन है, ये टाइम स्पीड डिस्टेंस का क्वेश्चन है। ये क्या कह रहा है कि a car travels from P to Q at a constant speed, if its speed were increased by 10 kilometres, जो भी कह रहा है उसको लिखते जाते हैं कि स्पीड अगर 10 किलोमीटर पर आवर से बढ़ाई जाती है तो क्या होता है कि it would have been taken one hour lesser. ये देखिए एक पूरी इमेजिनेशन है कि अगर 10 किलोमीटर बढ़ा दें तो कितना टाइम कम लगेगा, वन आवर या फिर 60 मिनट्स उसे कम लगेंगे, ठीक है। और उसके बाद क्या बोल रहा है कि it would have taken further 45 minutes lesser if the speed was further increased by 10 kilometer। यानी कि अगर उसकी इनिशियल स्पीड से 20 किलोमीटर बढ़ा दें, 10 और बढ़ा दें, तो उसको टाइम कितना लगता है, 45 मिनट और कम लगते हैं, यानी कि कितना, 105 मिनट उसे कम लगते हैं, ठीक है। तो इस तरह के क्वेश्चंस को कैसे करते हैं, मैं इसको आपको एक शॉर्ट ट्रिक बताता हूँ इस तरह के क्वेश्चंस को करने की। इनिशियल स्पीड मान लीजिए उसकी एस है, ठीक है। तो अब क्या किया गया, स्पीड 10 बढ़ाई गई, तो यहाँ पे आप 10 बढ़ाते हुए लिख दीजिए और जितनी बढ़ाई गई उसको आप उससे डिवाइड भी कर दीजिए, ठीक है। तो ये हो गया आपका S plus ten upon ten, ठीक है। अब उसकी वजह से टाइम में कितना चेंज आया, 60 मिनट का चेंज आ गया, 60 मिनट उसे कम लगे, ठीक है। तो यहाँ पे आपने लिख दिया 60 मिनट कम लगे, यहाँ पे आप इसका सिंबल भी लिख दीजिए कि माइनस कम लगे, ठीक है। और अपॉन में आप क्या करेंगे कि उसको फिर से स्पीड उसकी अब क्या हो रही है, 20 मिनट बढ़ाई जा रही है, तो प्लस ट्वेंटी, ठीक है। और यहाँ पे 20 लिखा तो आप 20 यहाँ पे भी मल्टीप्लाई कर दीजिए उसके अपॉन में, यानी कि ऊपर, और इसके क्रॉस में इसकी वजह से कितना टाइम कम लगा, माइनस हंड्रेड एंड फाइव मिनट्स, ठीक है। तो ये माइनस से माइनस ये कट गया, ठीक है। तो अब क्या आ जाएगा, 15 से इसको काट सकते हैं, पंद्रह सत्ते एक सौ पाँच, पंद्रह पैंतालीस, पंद्रह चौको साठ, ठीक है। तो ये जीरो से जीरो भी कट जाएगा। अब आप इसको सॉल्व कर सकते हैं, तो ये कितना हो जाएगा, चार दूनी आठ, ब्रैकेट खोल लीजिए, eight S plus eight into ten eighty is equal to seven से मल्टीप्लाई करिए, सेवन एस प्लस सात दूनी चौदह यानी कि एक सौ चालीस। तो इससे एस यानी कि हमारी ओरिजिनल स्पीड कितनी निकल आई, साठ। आठ से सात गया एक और अस्सी एक सौ चालीस में घटाएंगे तो कितना आ जाएगा, एक सौ ओनली सिक्सटी, ठीक है। तो ये तरीका होता है आपको इसको सॉल्व करने का। अगर आपको कुछ भी इसमें कम समझ में आता है तो मैं इसको टाइम स्पीड डिस्टेंस में फिर से पूरी चीज़ों को समझाऊंगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो इसकी इनिशियल स्पीड इसकी कितनी आ गई, साठ, ठीक है। अब क्वेश्चन को फिर से पढ़ते हैं कि इनिशियली उसने क्या कहा था कि अगर इसकी स्पीड को 10 किलोमीटर बढ़ा दें तो टाइम कितना, एक घंटा कम लगेगा। तो हमने माना कि अगर इसे 60 किलोमीटर पे चलने पर टी टाइम लगता था तो जब ये 70 से चलेगा यानी 10 किलोमीटर बढ़ा देंगे तो इसे टाइम कितना लगेगा, टी माइनस वन, ठीक है। तो इस तरह से जब सॉल्व करते हैं तो टाइम निकाल लेते हैं, तो साठ टी यहाँ पे सत्तर टी माइनस सत्तर इज इक्वल टू साठ टी। तो यहाँ से टी की वैल्यू कितनी आ गई, साठ इधर आ जाएगा तो टेन टी बराबर seventy is equal to ten T, ठीक है। तो जीरो से जीरो कट गया, तो आपका टाइम कितना आ गया, सेवन आवर्स, ठीक है। और स्पीड कितनी है, साठ है, टाइम सेवन आवर्स है, तो डिस्टेंस कितनी हो जाएगी, सात छंग बयालीस यानी कि चार सौ बीस। तो इसका आपका ये आंसर आ जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब ये फ्रेंड्स क्वेश्चन जो है ये भी टाइम स्पीड और डिस्टेंस का है और एक फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन है। इसका फॉर्मूला पहले समझ लेते हैं कि अगर ए की स्पीड एस ए हो और बी की स्पीड एस बी हो तो इनके द्वारा जो लिया हुआ टाइम जो होता है वो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है, यानी कि time taken by B time taken by A और अंडर रूट में भी होता है और इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है, ठीक है फ्रेंड्स। तो एक दूसरे अब इस तरह का क्वेश्चन को पढ़ते हैं, क्या है कि जब भी रेलगाड़ियां ए और बी हावड़ा और पटना क्रमशः एक ही समय पर चलना स्टार्ट करें, ये क्वेश्चन कब लगेगा वो भी समझ लीजिए। ये फॉर्मूला कब लगेगा कि जब दोनों गाड़ियां एक ही समय पर चलना स्टार्ट करें और एक दूसरे के गुजरने के बाद दोनों का अलग-अलग टाइम आपको दिया हो, बस उसके बाद एक की स्पीड दे के दूसरी की स्पीड निकलवाए या फिर एक के द्वारा आपको कुछ भी करके इस तरह से इसी फॉर्मूले का यूज कराएगा क्वेश्चन, ठीक है। तो इस क्वेश्चन को इसी तरीके से आप कर लीजिए। तो एक ने कितना टाइम लगता है, चार घंटे अड़तालीस मिनट, इसको मिनट्स में पूरा कन्वर्ट कर लीजिए। चार घंटे अड़तालीस मिनट को मिनट में कन्वर्ट करेंगे तो साठ का मल्टीप्लाई कीजिए चार से, दो सौ चालीस यानी कि टू एट्टी एट। और टी ए को कितना टाइम लगता है, ए और बी है तो ये टाइम टी ए का होगा। तो टी ए के लिए कितना टाइम होगा, सॉरी टी ए के लिए टाइम होगा 288 और टी बी के लिए कितना टाइम होगा, तीन घंटे और 20 मिनट बोला है, three hours and twenty minutes. तो ये कितना हो जाएगा 180, साठ तिया एक सौ अस्सी और 20 दो सौ, ठीक है। तो ये अंडर रूट में कितना आ जाएगा दो सौ बटे दो सौ अट्ठासी, ठीक है। तो इसको आप देखिए दो से कट रहा है तो ये कितना हो जाएगा 100 और ये कितना हो जाएगा 144। ये अंडर रूट किसका किसका होता है, ये तो 10 का हो गया और ये किसका हो गया 12 का, ठीक है। तो ए की स्पीड यदि हावड़ा से चलने वाली, हावड़ा से चलने वाली कौन सी है, ए है, तो ए की स्पीड आपको दी गई है 45, तो बी की पूछ रहा है, ठीक है। तो इसको दो से पहले तो और काट लीजिए, तो ये कितना हो जाएगा पाँच बटे छः is equal to S A की स्पीड कितनी है 45, ठीक है। तो एस बी की पूछ रहा है, तो एस बी की स्पीड कितनी आ जाएगी, पाँच से यहाँ पे काट दीजिए तो ये कितने बार जाएगा नौ बार, तो एस बी की स्पीड कितनी आ जाएगी नौ छः का चौवन, ठीक है। तो इसी तरह से नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं फ्रेंड्स। अब फ्रेंड्स ये क्वेश्चन मयंक ने पूछा था, इस क्वेश्चन में थोड़ी सी गड़बड़ी है। इसमें देखिए मैं क्वेश्चन एक बार पढ़ देता हूँ। ये है what is the number of cones of semi vertex angle having R as the radius of mid section. पहली चीज यहाँ पे ये मिड सेक्शन नहीं है, आपको ये बोला गया है कि ये रेडियस है उस कोन की, ठीक है। Which can be moduled out of a cylinder of base radius r and height 2r cot alpha. ये टेस्ट सीरीज का क्वेश्चन उसने बताया था। तो दो तीन चीजें इसमें आपको खुद से एज्यूम करनी है, जैसे कि सेमी वर्टेक्स एंगल जो है वो भी अल्फा मानना है, ठीक है। अब, अब ये क्वेश्चन ऑलमोस्ट कंप्लीट है, ठीक है। तो चलिए इसको समझते हैं कैसे इसको करेंगे इस टाइप के क्वेश्चन को, ठीक है। तो इसमें क्या होता है कि देखिए पहले तो आप एक कोन बना लीजिए, ठीक है, और सेमी वर्टेक्स एंगल को समझिए कि क्या होता है, ठीक है। सेमी वर्टेक्स एंगल जैसे यहाँ से अगर एक वर्टेक्स, ये जो पॉइंट होता है इसको वर्टेक्स बोलते हैं इस पॉइंट को, ठीक है। तो इस पॉइंट से जो ये एंगल होता है इसको बोलते हैं सेमी वर्टेक्स एंगल अल्फा, ठीक है। तो आपको अल्फा पता है और क्या पता है कि रेडियस पता है आर, ठीक है। तो आप यहाँ पर टेन अल्फा लगा दीजिए, टेन अल्फा से आपको हाइट पता चल जाएगी। तो टेन अल्फा क्या हो जाएगा आर अपॉन एच, तो आर आपको पता है और एच आपको निकालना है, तो एच बराबर क्या हो जाएगा आर इंटू कॉट अल्फा। ये आर है, आर यहाँ पे रहेगा, एच इधर आ जाएगा, टेन नीचे जाएगा, ऊपर आएगा तो कितना हो जाएगा कॉट अल्फा। तो आपको कोन की हाइट पता चल गई आर कॉट अल्फा, ठीक है। और क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है कि सिलेंडर की हमें बेस रेडियस पता है, जो यहाँ पे मिड सेक्शन था ये भी उसकी बेस रेडियस ही होना चाहिए था। तो सिलेंडर में भी क्या है कि बेस रेडियस आपको पता है कितनी हो गई आर, ठीक है, और हाइट कितनी हो गई टू आर कॉट अल्फा, ये हमें पता है उसकी सिलेंडर की, ठीक है, और इसकी रेडियस कितनी है आर, ठीक है। तो वो पूछ रहा है कि अगर ये सिलेंडर हो हमारे पास आर बेस रेडियस और उसकी हाइट कितनी हो टू आर कॉट अल्फा, तो वो पूछ रहा है कि इससे कितने हम लोग ऐसे कोन्स निकाल सकते हैं जिनकी रेडियस आर हो और हाइट आर कॉट अल्फा हो, ठीक है। How many some such cones can be moduled out of a cylinder with radius r and height 2r cot alpha, ठीक है। तो इसमें कुछ भी नहीं करना होता है, आपको जो सिलेंडर का वॉल्यूम है उससे डिवाइड करना होता है कोन के वॉल्यूम को, और आपको पता चल जाएगा कि कितने टाइम्स वो कम्प्लीटली जा रहा है। जितने टाइम्स वो जाता है इससे पता चलता है कि इतने कोन्स इस सिलेंडर से निकाल सकते हैं, ठीक है। अगर आपसे एक नॉर्मल सा क्वेश्चन पूछा जाए कि आर और एच रेडियस के, आर रेडियस और एच हाइट के एक सिलेंडर से आर रेडियस और एच हाइट के ही कितने कोन निकल सकते हैं, तो देखिए ये क्वेश्चन आपको याद रखना चाहिए, इसका आंसर हमेशा तीन आता है। और वो कैसे आता है कि सिलेंडर का वॉल्यूम क्या होता है पाई आर स्क्वायर एच, और कोन का वॉल्यूम क्या होता है one by three pi r square h, ठीक है। तो आप इससे इसको डिवाइड करते हैं तो पाई आर स्क्वायर एच से पाई आर स्क्वायर एच कट जाता है, वैल्यू ये थ्री ऊपर जाएगी तो कितना आ जाता है आंसर थ्री, ठीक है। लेकिन यहाँ पर देखिए क्वेश्चन को थोड़ा सा घुमाया गया है। सिलेंडर के केस में रेडियस कितनी है आर, तो ये हो गया पाई आर स्क्वायर, और एच कितना है टू आर कॉट अल्फा, उसकी हाइट कितनी उसने दी हुई है टू आर कॉट अल्फा, ठीक है। और कोन के केस में क्या है, कोन की रेडियस तो आर ही है लेकिन उसकी हाइट कितनी है आर कॉट अल्फा, ठीक है। और इसका वॉल्यूम होता कितना है वन बाई थ्री, ठीक है। तो पाई आर स्क्वायर से पाई आर स्क्वायर कट जाएगा, आर कॉट अल्फा से आर कॉट अल्फा कट जाएगा, सो फाइनल आंसर कितना आ जाएगा सिक्स, ठीक है फ्रेंड्स। तो इसका आंसर भी सिक्स गिवन था उस टेस्ट सीरीज में, तो अगर इसका आंसर सिक्स आना चाहिए तो उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे मिड सेक्शन नहीं होगा, ये बेस रेडियस आर होगी और ये उसका जो सेमी वर्टेक्स एंगल होगा वो भी अल्फा होना चाहिए, ठीक है फ्रेंड्स। सो आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट संडे पे और आपके क्वेश्चंस जो भी हों आप उन्हें पूछ सकते हैं। अभी मैं परसेंटेज पढ़ा रहा हूँ, सो उससे रिलेटेड आप क्वेश्चंस को पूछ सकते हैं, मैं नेक्स्ट संडे तक उन्हें डिस्कस कर दूंगा। थैंक।